समस्कार दोस्तों शूर्या फंडामेंटल इस्टेटी में आपका स्वागत है रोज की तरह आज में पांच प्रस में लेके आया हूँ आप देखिए इसे कोई रास साधारन व्याज की दर से 4 वर्सों में 26 रुपया तथा 7 वर्सों में 3050 रुपया हो जाती है तो वार्शिक दर या थी यह वराबर दिया है 5% 10% सी दिया है 7.5% दिया है साड़े 12% रेट पूछा है वार्शिक दर क्या होगा रेट पूछा है यह कोश्चन मतलब इसमें देखिए कुछ दिया नहीं है इसमें साधारन व्याज की रेट दर से 4 वर्स में कितना हो जा रहा है वो दिया है ना सिंपल इंट्रेस्ट आप ज जानते हैं सिंपल इंट्रेश्ट टीओ एस पी आर इंट्रेड होता है यह आप जानते है ब है प्रिंस्पल र्किया है रेट जो हमें सिंपल इंट्रेस्ट अब यहां सीधी सी बात आप समझ यह question को चार वर्स में दे रखा है हमें rate निकालना है तो question में दे रखा है सीधा सीधा कि चार वर्स में चार वर्स ना चार वर्स में 26 रुपया हो जा रहा है और फिर 7 वर्स में 컨़़व कितना हो जा रहा है 3,050 रुपया हो जा रहा है इतना रुपया इतना इन दोनों में अंतर कितना है तीन वर्सों का इसमें पैसे में कितना अंतर आ रहा है इसमें से इसे गटा देंगे लगभग यह आएगा कितना आएगा 4,050 रुपया कितना आएगा तीन वर्सों में जो कल्यात ब्याज बढ़ रहा है जो पैसा बढ़ रहा है इतना ते एक वर्स का कितना होगा एक वर्स का एक वर्स का अब इसमें पूछा है कि वार्सिक दर क्या होगी एक वर्स में इतना रुपया ब्याज हो रहा है देख रहा है तो यानि सिम्पल इंट्रेस्ट एक्वल क्या होता है पी आर पी अपान हंड्रेड न यह आप समझते हैं अब यहां पी एक वर्स में इतना हो रहा है तो यह चार वर्स में 26 हो गया तो इस चार वर्स में कितना हो जाएगा चार वर्स में ये 600 रूपया हो जाएगा हो जाएगा नहीं चार वर्स में ये 600 तो ये 2600 रूपया चार वर्स में हो रहा है यानि पी कितना हो गया 2600 में से चार वर्स का ये घटा देंगे तो आजाएगा 2000 रूपया ये 2000 रूपया क्या हो गया चार वर्स में 600 रूपया ब्याज मिला के 2600 हो गया था समझ में इसलिए हम मुल्धन निकाल लिए सिंपल इंटरेस्ट एक वर्स का आप जान गया है 1.500 रूपया होता है आप रेट आपको निकालना है तो यह 1.500 रूपया रख लिजिए यहां 2000 रूपया रख लिजिए इंटर आप निकाल लिए टाइम एक साल एक वर्स बटा 100 ए0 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 जीरो स कट गया ना आपको कितना आ जाएगा पंदर 150 अपान कॉन्टी 00 स कट गया यानि 15 बटा 2 इसे 0.500 करते हैं क्या करते हैं साड़े साथ परसेंट साड़े साथ परसेंट है आपका आपसन सी सही हुगा एंसर अगर कोर्षिन समझ में आया तो अगली कोर्षिन की तरफ चलते हैं कोर्षिन नंबर दो है एक से सव तक के बीचकूल अभाजे संख्याएं हैं कितना हैं 20 है की 22 है कि तो सिंपल सी बात है आप एक से अभाजे तक का कोई रूल नहीं है आपका कितना हो सकता है यह दो तीन पांट साथ उसके बाद लिए क्यार उसके बाद 11 यूंटीस ने तेस की सईंटीस 41, 43, 47, सालीज, सत्ताओं, नहीं, सत्ताओंज नहीं, 59, 61, 67, 73, 79, 83, 87, 93, 97, वास, पांट कर लेज़े, एक, दो, तीन, चार, पांच, शाथ, आट, नाव, दाश, इहार, बारह, तेरह, चाउद, पंदरह, सोलह, सत्रह, अटरह, निस, दीज, एकईज, बाईज, तेज, चोविस, पच्छिस, कितना, पच्छिस, यह आपका एंसर हुआ, हमें लगता है, आपसरण 20 सही होगा, एक कोश्चिन का सलूशन यही है, इससे ज़्यादा कुछ ने, और आप जितना जल्दी इसको लिख सकते हैं, उतरना जल्दी आपका एंसर, मैं अगली कोश्चिन की ओर चलता हूँ, कोश्चिन नमबर तीन है, दो संख्याओं का लसर 495 तथा मसर 5 है, यदि उन संख्याओं का योग सव है, तो अंतर क्या होगा, बहुत अच्छा कोश्चिन दिया है, हम जानते हैं, क्या जानते हैं, कि दो संख्या, माना, पहली संख्या, आपकी पहली संख्या क्या हो गई, यक्स, दूसरी संख्या, य, तो यक्स इंटू य बराबर हम जानते हैं, मतलब पहली संख्या गुड़े, दूसरी संख्या बराबर लास गुड़े मसर, लास गुड़े मसर, लिख सकते हैं, लास ग लस गुड़े मस ये आपका फर्मूला है पहली संख्या गुड़े दूसरी संख्या परावर लस गुड़े मस होता है तो पहली संख्या गुड़े दूसरी संख्या यक्स वाई हो गए अब लस अब मस जो दिया है हम उसी को लिल लेते हैं ये 495 गुड़े 5 हो गया पहली संख इन दोनों के help से हमको अंतर निकाल लेना है तो अंतर निकालने के लिए हम क्या करते हैं हम सिधा सिधा जानते हैं कि x-y हमें निकालना है यक्स-y निकालना है यक्स-y हम कईसे प्राफ्ट करेंगे अब देखी हम पिछले हमारा वीडियो देखे होंगे इस तरह से एक question था मैं shortfall में उसके solve किया था आज इसको भी इसको हम isquiring both side कर देते हैं इसको क्या कर देते हैं स्क्वाइर इन बोच साइड पूश्य नमबर दो को यानी समिक्राण दो को दोनों पच्छों का वर्ग करने पर वर्ग कर देंगे तो यक्स प्लस वाई का वर्ग हो जाएगा बराबर इस सव का वर्ग हो जाएगा अब देखिए यहां फारमूला यक्स प्लस वाई का होल इस्क्वाईर बराबर यहां मैनस हो जाएगा ठीक है लिख लेते हैं तो अगला x square plus y square plus 2xy की जगा हम minus 2xy लिख लिया और ये plus 2xy इसी तरफ बराबर ये 100 का square इसी तरफ minus इधर 2xy तो इधर भी 2xy लिख लिया क्योंकि दोनों तरफ हम चोड़ दियें इसे अब ये इतना e square में बन जाएगा x minus y का whole square बन जाएगा अगा नहीं प्लस 2 x into y x into y की बैलू ये है इसको into कर दीजिये 5 into 45 इतना आया समझे ये x y की बैलू हम यहां से ले लिया इसमें रख दिया अब देखिए इस 100 का square करेंगे इतना हो जाएगा minus 2 x y x y की बैलू ये है इसमें 2 की multiply कर देंगे 2 का multiply यानि 2 into 5 into 45 इतना समझ में आपको आगया ना इतना अगर आपको समझ में आगया तो अगला step आप यहापे कर सकते हैं हमें क्या निकलना है यक्स minus y अब देखिए यक्स minus y का whole square प्लस ये पांदूना 10 10 का गुड़ा इसमें कर देंगे 4, 9, 5, 0 हो जाएगा इतना बराबर यहाँ पे 10 अजा ये इसका भी गुड़ा कर देंगे तो यहीं हो जाएगा यहाँ पे क्या है माइनस है ते भी माइनस 4, 9, 5, 0 हो गया अब यह 4, 5, 9, 0 इधर से उधर जाएगा तो इसमें आ जाएगा यहाँ माइनस 4, 5, 9, 0 हो जाएगा टोटल यह 10,000 माइनस यह 0, 5, 9 है तो यह 5, 5, 10 के सुनना न दुनिया ठारा एक 9, 4, 8, 9, इतना हो गया इसमें से इसे खटा देंगे तो 100 आ जाएगा यहाँ यह आपका एंसर होगा अगर एक कोस्चन समझ में आए तो आपसन आपका एस सही हो जाएगा मैं दूसरा कोस्चन करता हूँ कोस्चन नमबर 4 है क्या है 101,102,103,200 तब क्या होगा यह तो आप लोग 10 आई ग्रहुए के क्लास में समांतर स्रेणी पढ़े होगे उसी से आता है मतलब पहला संखिया इतना दूसरा संखिया तीसरा है समांतर स्रेणी, समांतर स्रेणी के समों को योग पूझा है तो पहला पद ए बराबर हम लिखते है 101 इनका सारौ अंतर D बराबर क्या है 102 माइनस 101 बराबर 1 है इस तरह से है तो इनका मतलब कुल पदों की संख्या 101 से शुरू है, 200 तब है, तो यह न बराबर 100 है, 100 है, तो यह स यन बराबर फार्मूला होता है, यन बाइ 2, ग्रेकेट में 2A, प्लस यन माइनस 1 इन 2D, यह फार्मूला होता है, सम पूछा है, तो सम का यह फार्मूला, यन की जगह क्या है, 100, 100 गठा 2, 2, एक ही जगह क्या है, 101, 101, प्लस, यन बराबर कितना है, 100, तो सम माइनस 1, इन्टू बराबर 1, यह फार्मूला हो गया, यह कट जाएगा, 50 हो गया, यह ब्रेकेट में 202 हो गया, प्लस, यह 99 हो गया, जोड दीजे, यह 50 हो गया, यह 99 में यह जोडेंगे, 9, 2, 11, कई 1, 9, 1, 10, कि शुना, सिल लगा, ए, एदिभाई, ए, 309, 2, 11, कई 1, 9, 1, 10, सिल लगा, ए, 2, 301 हो गया, मल्टिप्लाइ कर देंगे, यह 0 हो जाएगा, 5, 1, 5, 0, 0, 15, मतलब इतना इंसर आएगा, 15, 0, 50, 15, 0, 50, जो आपका आप्शन है, आप्शन C, यह अपका शई हुआ, अगर कोशन अच्छा लगा, तो अगली तरफ, अगला कोशन की तरफ चलते हैं, कोशन नमबर 5, ए, किसी काम को 6 दिन में करता है, बी उसी काम को 9 दिन में करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे, कितना चींपल सा है, यह तो बहुत सरा लापका ह जब A च्छर दिन में करता है तो A का एक दिन का कम कितना होगा? एक बटा च्छे होगा, B नौ दिन में करता है, तो B का एक दिन का कम कितना होगा? एक बटा नौ होगा, दोनों का एक दिन का कम कितना होगा? 2 बटा 9 दोनों को जोड देंगे 18 लसी मों जाएगा हो जाएगा दो एप्लस एच शरी दो कि दो पांच बटा अठरा दोनों का एक दिन का काम पांच बटे अठर तो दोनों द्वारा क्या कह रहा है दोनों मिल को किते में दिन प्राग्यों की संख्या बराबर, क्या होता है ? पूरा काम, एक बट के, एक दिन का काम 5 गोर्ण, प्राग्यू भाग देदेंगे, तीन पचे 15 गोर, तीन बार है और 15 गोर, टीन से ही इतना दिन, इतना दिन वो काम करेगा, आपशन आपका कौन सा होगा C सहीं हो जाएगा कोश्चन समझ में आ गया होगा बहुत सरल्ला अगला कोश्चन की तो कोश्चन नमबर 6 है एक बस 18 मिनट में 12 किलो मेटर की दूरी तै करती है तो बस की 4 किलो मेटर में क्या होगी और यह बहुत अच्छा जैसे मीटर पर सेकेंड में है तो किलो मीटर पर सेकेंड में चंच कर यह किलो मीटर पर सेकेंड में है तो मीटर पर सेकेंड में चंच करने के लिए बहुत अच्छा है 40 किलो मेटर पर हावर 45 किलो मेटर पर हावर 36 किलो मेटर पर हावर आं दूरी क्या दिया है 12 किलो मीट्र दिख लिया मेगर है 18 मिनट दिया घ्यान दीजेगा यह मीनट है आप इंवरे किलो मीट्र को किलो मीट्र में ही रने दिए कोई बात नहीं लेकिन देखे इे 18 क्या है minute है, minute को हम जैसे कोई minute है तो उसको second में बदलते हैं तो 60 का multiply कर देतें गंटा में बदलते हैं तो 60 से divide कर देते हैं एतना क्या हो गया यह हावर हो गया, समझे 6, 3, 18, 16 हमें 60 यानि 12, बटा 3, बटा 10 यह उल्टा हो जायगा 123, बटा 3 3 के 12 यानि 40 हा जाएगा 40 किलो मीटर पर हावर हो जाएगा किलो मीटर पर हावर आपसान आपका ये सही होगा एक कोस्चन्स अगर समझ में आया तो like, share, subscribe करना मत भूलेगा धन्यवाद